अगला सवाल पूछे आप अपना सवाल अपने आपाह याइ चलने शालते हैनोह आपने आपाभा खौते चलने जा रहा है वापके लिए भी डेंजरस है सामने वाले के लिए एसी तरह से अफी剛剛 सव awak वो भी कईना कहीं आपके दिमाग का संतुलन ब्गाडते हैं कयाना बिसाजकल बच्चों में बहुत देखने लगे हैं जो भांग से रिलेटेड नशे हैं वो भी कईना कहीं दिमाग के संतुलन को काफी हद तक बिगाड सकते है अगलेक स्वाथ मैं कुछ केसों से में देखा जाता है कि जो बच्चे होते हैं वो कुछ किमिनल से बर खर बैठते हैं तो क्या कानून उनको सजाद देता है और देता है तो फिर किस हद तक उनको सजाद देनी चाहिए? देखिए हमारे यहां जो कानून है हमने एक यूएन ट्रीटी चाहिड प्रोटेक्शन राइट वाली साइन की हुई है जिसके तहट जुविनल जस्टिस आट के तहट उन बच्चों को रिमांड होम्स वग्यारा में रखा जाता है और कोशिश की जाती है सुधारने की लेकिन वहीं पर यूएस के अंदर ऐसा नहीं है जो कुछ तरीके के क्राइम है जैसे रेप है या मर्डर है या इस तरीके की जो चीज़े हैं उनको उन्होंने उससे बहार रखा हुआ है और उनको ये कह उनका ये मानना है कि जहां पर क्राइम इस नेचर का अगर कोई बच्चा कम इस तरीका है वो उसको बिल्कुल स्ट्रिक्ट इंप्लिमेंटेशन वाला है चलता है एंपथी है सिंपथी है ऐसा नहीं है ये कानून कहता है और आपको इसका पालन करना है उसमें फिर सोच विचार वाली बात नहीं है हमारे हाँ थोड़ा सा सॉफ्ट रभाई है माम अने इस परिस्टिश पर गुसे के जैसे हमने कहा कि हमारे एक एम है लाइफ में हम कुछ पाना चाहते हैं आदमी पढ़ा ही करता है नौकरी पाने के लेकिन आज की दौर के अंदर अनेम्प्लाइमेंट इतनी ज्यादा है वो अचीव ना कर पाना जो परिस्थितियां उसके नौकरी नहीं मिल रही तो आटमेटिकली उस परिस्थिति पर गुसा आता है खुद पर गुसा आता है भगवान पर गुसा आता है हर चीज पर गुसा आता है और यह जो चीज़ें हैं यह अल्टिमेटली उसके वो जो आच एक वो है कि जल्दी से जल्दी किसी चीज़ को ना वो तो मिली नहीं रही है तो इसका वही तरीका है कि ये देखना कि हमें नौकरी क्यों नहीं मिल पा रही क्या हमारी पढ़ाई उसके रिलेटिड नहीं है या हमें कुछ और भी अडिशनल करने की जरूरत है तो एक इंसान को अपने आपको नापने तौलनी की जरूरत है और उसको करने के बाद अगर सब कुछ होने के बावजूद कुछ नहीं मिल रहा है एक हमारा बहुत इंपोर्टन्ट हमारी जिंदगी में रिलिजिन नाम की चीज है जिसे हम काफी हद तक कई लोग भूते चले जा रहे हैं रिलिजिन के अंदर एक इतना बड़ा सपोर्ट इंसान को मिलता है क्योंकि मौस्टली धर्मों ने कहा है काम, क्रोध, अंकार, लोब इससे हट कर एक आदमी तभी आगे बढ़ सकता है तो रिलिजिन का एक सपोर्ट जो है एक आस्था, एक उमीद जादतर हम लोग तब गुसा होते हैं जब हम अमीद खो बैटते हैं कि अब कुछ नहीं होने वाला सब कुछ परिस्तिती मेरे हाथ से निकल चुकी तो हमें हर आस पड़ो उस पे पता है तो बच्चे पर गुसा निकालेगा पती है तो पत्नी पर गुसा निकालेगा माँ है तो बच्चे पर गुसा निकालेगी तो कहीं न कहीं ये चीजें जो हैं हमें हमें हल्प करती हैं कि हम अपने गुसे को कुछ हद तक कंट्रोल कर सकें जी लीजे सवाल मेरा सवाल समीर सर से है सर जैसे एक्सार देखने में आया है कि गुसा इतना ज्यादा इंसान को आ जाता है कि वो तोड़ फोर में जाने लगता है इसन आप्यूस करने लगता है हाँथ उठा देता है दूसरे के उपर तो क्या से हम इसे मानसिक बिमारी माने 설명 है शोपनर करता है कि कंट्रोल नहीं कर पाता है और यदि ऐसा कुछ हमें दिखता है उस व्यक्ति के अंदर तो फिर हाँ वो मानसिक बिमारी है पर यदि वो केवल एक बार ऐसा हुआ और उसके पीछे हालात ऐसे रहे जिसके चलते उसका गुस्सा निकला है तो हम कहते हैं कि यह बिमारी नहीं है पर उसको पूर्ण कॉंटेक्स्ट के अंदर समझने के आवश्यक्ता है उस गुस्से को और दूसरी बात यहां पर यह भी जरूरी है बिमारी के साथ साथ किस प्रकार का इन्वार्मेंट है उस इंसान का क्या उसके पास और तरीके हैं उस गुस्से को सामने रखने के क्या जो चैनलाइज कर पा रहा है कहीं उसका कंट्रोल मेकानिजम तो नहीं फेल हो रहा है यह सब चीज़ें इसके साथ जुड़ जाती है और कितने लोग है समीर जी जो मतलब कितना जरूरी है आज के दौर में मेंटल हेल्थ पर अध्यान देना बहुत अधिक मुझे लगता है जैसे के वह में मेंटल डिसॉर्डर्स या उनके इलाज की बात नहीं करते है आज की देट पे आज हमें लगता है जो नीड ऑफ दे आर है उसमें प्रिवेंटिव साइकायट्री भी एक बहुत इंपॉर्टन रोल अदा कर रही है और करेगी आगे चल कर क्योंकि कहीं कुछ सिचुएशन से बचा जा सकता है कई बार लोग काफी इस तरह की परिस्तितियों में आ जाते हैं जहां उने दुख भी होता है कि हमने आसा क्यों किया है उनसे बचा किया जा सकता है जैसे बात हुई नशे की बात हुई कई बचपन से लेके बड़े होने तक कई ऐसे डिसॉ कि दूसरे व्यक्ति को एक मूट डिसॉर्डर है या इंपल्स कंट्रोल प्रॉब्लम है इन चीजों के आज इलाज उपलब्द है जरूवत है उसे समय पर समझने की और वो इलाज करने की साथ साथ मुझे लगता है अज्ति कि आज हौछ बहुरब्धरर अज परेवर्कोर्ण सीजर हैं मुझे लगता है जिनकी मुझे लगता है इस सरेशं की भी जरूवत है कैवल दब जाना भी मुझे लगता है बार बार भार को भी है एंगर को जन देता है एक आखरी स्वाल ने पुझ Billy सिया है गुस्सा कि सथ तक शरीर को एफेक्ट करता है। मेरे काल में अगर डॉक्टर साब सी सब्सक्राइब जादा अच्छा था। पर बहुत हद तक क्योंकि आपका दिमाग और आपकी बॉड़ी जो है वो कहीं ना कहीं लिंक्ट है। और आपका जिस तरह से आपका दिमाग काम कर रहा है वो कहीं आपकी बॉड़ी के पर भी काम करता है। और अगर देखें आप तो आप किसी आपकी थौट की वज़ा से गुस्सा है कि मैं कंट्रोल में नहीं हूँ या मुझे कुछ इस तरह की परिशानी है जिसमें मैं मेरी बात सुनी नहीं जा रही है। मेरी खुदारी के ओपर कुछ असर आया है। तो इस तरह से क्या होता है कि आपकी बॉड़ी जो है वो एक डिफिकल सिच्पेशन को रिस्पॉंड करने के लिए वो अपने आपको तयार करती है। और बॉड़ी तयार कैसे होती है कि आपका हाथ ज्यादा ब्लड पंप करेगा ज्यादा तो दिल धड़केगा। जब आपका सेकुलेशन ज्यादा तेज होगा तो आपका बॉड़ी का तेंपरिचर पर फरक पड़ेगा। उसको कूल करने के लिए आपको पसीना आएगा। हाथ जादा पंप कर रहा है ब्लड तो उसको चाहिए तो अगर आप सांस तेज तेज लेने लगेंगे तो कहीं ना कहीं इस सिट्वेशन में देखा यह जरूर गया है कि आपकी बॉड़ी भी भी अफेक्टे हो जाती है और उस बॉड़ी को कंट्रोल करने के लिए कुछ त हाथ के उपर काम कर सकते हैं फिर आप सिट्वेशन को शाद जादा अच्छ समझ पाएंगे किया चीज है जो मुझ को घुस्से में ला रही है किया चीज है जो मुझ को घुस्सा दिला रही है और इस वक्त मैं किस तरह से रिस्पॉंड करूं क्या चीज मेरे लिए जादा और क्या चीज़ मुझे नुकसान पहुचा सकती है। जी लीजे, सवाल मेरे सवाल आप सबी लोगों से हैं जैसे कि मैं ने बता है कि गुष्णा काफी पुराने टाइम से रिशी मुनियों के टाइम से चला रहा है और गुष्णा आज भी चल रहा है तो मैं यह पूछना चाहूँ हुआ, आज के टाइम में हर इनसान को गुष्णा आता है तो गुष्णा रोकने के हम क्या कर सकते हैं सड़ली एक तो उस सिच्वेशन से हट जाना बहुत जरूरी है क्योंकि इनसान उसी समय एक सिच्वेशन को सॉल्व कर लिना चाहता है कि मेरी बात सुन ली जाए दूसरा यदि उसके साथ कोई बैठे हैं उसकी बात को सुने जरूर उसे काटते ना चले जाएं क्योंकि उसका गुस्ता पर और बढ़ता जा रहा है तीसरा कहीना कहीं डिस्ट्रैक्ट करें खुद को जैसे का कहा गिन्ती गिने उल्टी जब आप उल्टी गिन्ती गिनते हुंकि तो अपने माइंड को इस्ट्रैक्त कर रह스 है चौथा आपका जिससरा से सवाल पूचा है कि बाडी चेंजिज मोगते हैं बोडी लैंगुज आपकी बदल रही होती है, दिल की धड़कने तेज हो रही होती है, आपका बलड प्रेशर की बार बढ़ा होता है, आप सांस बहुत फास ले रहे होते हैं, तो कुछ ऐसी क्रिया है, कुछ ऐसे तरीके हैं, रिलाक्सेशन एकसाइसे जो आप कुछ उस पल क बढ़ा हैं, तो फिर इलाज की ज़रूरत है, लेकिन गुसा सब एमोशन की तरह, फियर, लव, प्यार की तरह, एक एमोशन है, और यह रहेगी, हम जैसे कह रहे हैं, सद्धियों से रही है, अभी भी रहेगी, और आने वाले समय में भी होगी, जैसे हमने कहा है, इसको चैन किस से, कहां तर, और वो ज़रूरी है, उसको मैनेज करना महुत ज़रूरी है, अगर चलते चलते में, कहीं ना कहीं, हमें दूसरे का भी ध्यान रगता है, कि मेरा तो गुस्सा है, पर दूसरा भी उसके भी कुछ डिगनिटी है, उसके भी कुछ वर्त है, एक दूसरे की कहना चाहेंगे कोशिशे क्या हों, कैसी हों, खासकर जो हमारी आज की फामिली है उसके लिए, तिके, डिफरेंसे ऑपिनियन तो हमेशा थे लोगों के बीच में और हमेशा रहेंगे, चाहे वो कोई भी रिष्टा है, पर तो लेर्न हाव तो एग्री तो डिस अग्री ज़र अपनी बात को किस प्रकार से तरीके से सामने रख पाना ये भी एक कला है, जो कही ना कही हमें इंकल्केट करनी है, और गुसा जैसे कहा एक नाचुरल एमोशन है, पर कही ना कही वो क्या रूप एक्तियार कर रही है, उस पर कंट्रॉल क्या वशक्ता है. मैं अपनी ना हिस्ट्री और कल्चर की तरफ रुक करना चाहूंगी, और कही ना कही मुझे लगता है कि इन सब तमाम बातों का जवाब वहां पर है, जब हम एक्स्टरनल लाइफ की तरफ ज़्यादा ध्यान देते हैं, और आत्मा या इंटरनल जो हमारे आस्पेक्स हैं, उनको पीछे चोड़ देते हैं, हमारे लिए material चीज़ें ज़्यादा जरूरी है, material किसी भी तरीके की, position, place, money, गाड़ी, ओदा, वो जब ज़्यादा जरूरी हो, खुबसूरती, इस तरीके की चीज़ें जब हमारे लिए ज़्यादा जरूरी हो जाती हैं, तो expression of anger भी इस तरह दियान दे तो कही ना कही जो चैनलाइजेशन एगुसे की वो सुज़ेटीव हो जिए जरूरी होता है, आज लोग बाहर निकल जाते हैं, जो पले सही होती थी, आज लोग तो सही नहीं मानते है, जो फेले गल्ट याज उ सही मानते हैं, तो बांडरी बांडरी एक किसी के डिगनिटी को अटाक करना, यह बढ़ता चला जा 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 है क्या करेंगे तरह से सब लोग कह रहे हैं एक बहुती नाच्रल एक नाच्रल एक एक प्रेशन है, एक एमोशन है पर मुझे यह लगता है कि अगर हमें कम्यूनिकेट करना और एक्सप्रेशन और कम्यूनिकेशन जो है, वह बहुत इंपोर्टन्ट है क्योंकि जब हम अगर अपनी बात को नहीं कह पाएंगे एक दूसरे से, तो वहां गलत तेमिया होने के भी चांद से जादा है और वहां पर फ्रस्ट्रेशन होने के पी चांद से जादा है तो अपने बादी और माइंड दोनों को तंदुस्त रखने की जरूरत है और हमारी जो सोशलाइजेशन की चीजें थी परिवार और स्कूल और पियर गृप उनको अपने रोल को फिर से रीडिफाइन करने की जरूरत है बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताने की जरूरत है गुसे को अगें येकी बात है कि गुसा आएगा जरूर आएगा लेकिन उसको चैनलाइस करने की जरूरत है बहुत सारी वैलियो जो स्कूल में हमें पढ़ाई जाती थी किसी समय में किताबों के अंदर थी जो लुप्त हो गई है उनको वापस लाने की जरूरत है काफी हद तक हम वापस उस दोर में जा रहा है योगा को हाईलाइट किया जा रहा है मेडिटेशन को वाक को और हेल्दी लिविंग को जिससे हाईलाइट किया जा रहा है मुझे लगता है ये सारे तरीके हमें गुस्से को पीछे छोड़कर एक तंदुरुस्त जीवन शैली की तरफ ले जाने में सार ठक होंगे विल्कुल अमोमन गुस्सा एक पस्नालिटी डिसॉडर भी है जितनी देर हम गुस्से में रहते हैं उतनी देर हम अच्छे बुरे की तमीज से कोसो दूर हो जाते हैं और अक्सर हम ऐसे काम कर बैते हैं जिससे कहीं बार इंसानियत बेश शर्म सार हो जाती है हर पवित्र गरंथ में ये कहा गया है कि जो गुस्से को काबू कर लेते हैं वो जन्नत के स्वर्ग के हकदार होते हैं और इस सब सबात की एक बात मैं यहां जरूर कहना चाहूंगे कि जिन्दगी बहुत चोटी सी है इसे हस्ते खिल खिलाते गुजारिये अपने और अपनों के बीच और अपनी जिन्दगी में इन करवे लवों को कभी भी नहीं आने दीजे और अपनी हार की वजह से दूसरों की जिन्दगी से खेलना इंसानियत की बात तो नहीं है वो किसी में क्या खूब कहा है कि जामे खुशी से दिल में खुशी और बढ़ा ले पैमाना ख्वाहिशात का कुछ और घटा ले इसी के साथ मैं अपने सभी पानलिस के बहुत बहुत शुक्रिया आदा करते हूँ कि वो यहां आए और इस चर्चा का इस सब बने आपका शुक्रिया आपका शुक्रिया का आपने बहुत अच्छी सवालों का दोर जाग रखा आप यहां सकते हैं असमिता में कीजिए हमें इमेल हमारा इमेल आईडी है इसमिता.LSTV at the rate of gmail.com यहां में ये भी जबूर लेके कि आप और कौन से विश्चेओं को असमिता के मादधे हम से देखना चाते हैं हमें आपकी इमेल्स का इंतसार रहेगा इसे के साथ मैं समीना समिता के पूरी टीम के साथ आपसे लेती हुजाज़त फिल मिलेंगे कौन ने विश्चे के साथ तब तक लिए वक्त बदल रहा है बीदा वक्त कुछ और था आज का वक्त कुछ और है हम लोगों ने एक पेरा टुपिंग की है मांटो इनुरींग की है हम लोग शूटिंग करते हैं